आपका हमारे चैनल हेल्दी लाइफस्टाइल में स्वागत है आगे बढ़ने से पहले प्री चैनल जुरू सब्स्राइब करें स्वास्थय के लिए बहुत ही फाइदेमंद है अस्वगंधा अस्वगंधा एक उस्धिय पोदा है और यह अनेको बिमारियों में प्रियोग किया जाता है अस्वगंधा की ताजा पत्तियों और जड़ों से घोड़े के मुत्र की गंध आने के कारण ही इसको अस्वगंधा क क्या है तनाव को दूर करें अस्वगंधा का चुरनेमित रूप से खाने पर यह मानसिक तनाव और डिप्रेशन जैसी समश्याओं को खतम करता है और साथ ही यह यह यादास भी बढ़ाता है और मन को शांत रखता है हाई ब्लेड प्रेशर को कंट्रोल करता है अगर आपको हाई ब्लेड प्रेशर की समश्या है तो यह उसके लिए एक कारगर ओस धी है और अगर आपको लो ब्लेड प्रेशर की समश्या है तो इसका सेवन पिलकुल भी ने करें पेट समंदी बिमारियों को ठीक करें पेट समंदी बिमारियां जैसे की पेट दर्ध कैस कवज आदी में दो चमच अस्वगंधा, एक चमच सोंठ और तीन चमच मिश्री को अच्छे से मिक्स करके पाउडर बना ले और सुबह श्याम खाना खाने के बाद एक गिलास गरम पानी या दूद के साथ एक चमच मिश्रन को जरूर ले कफी आराम मिलेगा खासी और दमा में लाब कारे अस्वगंधा का चूरण शुबह श्याम गरम दूद के साथ लेने से खांसी और दमा जैसे बिमारियों में भी काफी लाब होता है अनिंद्रा की समश्या को खतम करे अगर आप अनिंद्राय और दूसरी मानसिक बिमारियों से पीडित हैं तो जैसे कि मानसिक तनाव मैमोरी लोज आदी तो आपको अस्वगंधा का निमित रूप से सेवन चुरूर करना चाहिए ऐसा करने से आपकी सभी मानसिक समश्याएं खतम हो जाएंगी इस्त्री रोगों में लाभकारी, इस्त्रियों में अक्सर स्वेत प्रदर यानी लुकोरिया की समश्या अक्सर देखने को मिलती है और इसके इलाज के लिए आप दो ग्राम अस्वगंधा चुरूर्ण में आधा ग्राम वंच लोचन मिला कर अच्छे से मिक्स कर ले और इसका लगातार सेवन करने से कापी लाब होगा आँखों की रोशनी बढ़ाए अगर आप अस्वगंधा, आवला और मुलेठी की बराबर मातरा लेकर एक मिक्स्च तैयार कर ले और हर रोज खाना खाने के बाद एक चमच खाने से रोशनी बढ़ने लगेगी आशा है आपको हमारा इस वीडियो पसंद आया होगा ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए प्लीज हमारा चैनल जुरू सब्सक्राइब करें हैल्दी लाइफस्टाइल धन्यवाद